Hello and welcome to your favourite channel braino solution. देखो यहाँ पर ये कह रहे हैं ए बी तुम्हारे पास एक TV tower है, ठीक है। एक यहाँ ये जो है बैंक के Canal पे, मतलब एक कोई Canal है, कोई रिवर है, उसके साइड में ये Tower लगा हुआ है, ठीक है। तुम एक पॉइंट सी से अगर इसके टॉप को देखते हो तो angle of elevation तुम्हारा 60 डिग्री है, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, इसे थोड़ा सा मूव करते हैं 20 मीटर्स अवे, डी पॉइंट पे आ गए। यहाँ से तुम देखते हो इसके टॉप को, angle of elevation तुम्हारा 30 डिग्रीज बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको फाइंड करना है हाइट ऑफ द Tower. तो देखो तुम्हें क्या क्या देखना है, you have to find out height of tower, जो कितना है तुम्हारा ए बी, ठीक है। दूसरी चीज़ हमें क्या देखनी है, width of the tower, width of the canal. Width of the canal क्या होगी, इस Canal जो ये नदी है जो भी है उसकी कितनी विद है, ठीक है। तो फिर width of canal ये कितनी हो जाएगी तुम्हारी सी बी। हमें ये दो चीज़ें फाइंड आउट करनी है यहाँ पर। तो देखो बच्चों, अब सिर्फ हमें परपेंडिकुलर और बेस से मतलब है। परपेंडिकुलर हाइट ऑफ द वो हो गई Tower होगी, और विद क्या होगी, बेस, ये हो गई, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगी, टेन का इस्तेमाल करेंगे। In triangle A B C या बी सी ए कह दो, चलो मैं क्या कह सकती हूँ यहाँ पे, tan sixty degree is equal to perpendicular upon base. कैसे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। तो साइन भी नहीं इस्तेमाल करेंगे, कॉस भी नहीं, मैं यहाँ पे टेन इस्तेमाल करूँगी, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। अगर हाइपोटेन्यूज की ज़रूरत होती तो हम लोग साइन और कॉस इस्तेमाल करते, लेकिन अभी हमें परपेंडिकुलर और बेस चाहिए तो हमने टेन का इस्तेमाल करा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर बच्चों परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा ए बी, बेस कितनी हो जाएगी सी बी, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ से टेन सिक्सटी क्या होता है, रूट थ्री, ठीक। तो रूट थ्री में सी बी मल्टीप्लाई कर दो, this is equal to A B. तो तुम्हारे पास सपोज ये आ गई इक्वेशन वन, ठीक है, क्लियर है। अब हम इसी का इस्तेमाल करेंगे आगे। चलो अब आ जाओ तुम दूसरे वाले ट्रायंगल में, in triangle A D A D B, ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है इसमें देखो बच्चों, इसमें लो tan thirty degree is equal to perpendicular upon base. Base कितनी हो गई तुम्हारी, बेस हो गई डी बी, ठीक है। डी बी को मैं कैसे लिख सकती हूँ, D B can be written as D C plus C B, लिख सकते हैं हम, ठीक है। यहाँ पर देखो हमें पता है कि डी सी कितना है, ट्वेंटी मीटर्स है, ठीक है, क्लियर है। इसकी जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, वन अपॉन रूट थ्री, ये क्या है बच्चों, इसको ऊपर ले आओ, ला सकते हैं ना, इसको ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा twenty plus C B is equal to A B, ठीक है।
अब मैं क्या करूँ, ये रूट थ्री इधर ले आती हूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देती हूँ, तो ये हो जाएगा root three A B is equal to this much. अच्छा नहीं नहीं रुको एक सेकेंड रुको, इसको तुम ए बी के फॉर्म में लिख रखो, देखो क्यों। हाँ यहाँ पर भी ए बी है, यहाँ पर भी ए बी है, तो मैं दोनों को इक्वेट कर सकती हूँ। दिस इज इक्वेशन टू। तो मैं क्या करती हूँ, मैं ए बी की दो वैल्यूज़ है, मैं from one and two I can say root three C B is equal to this much, कह सकते हैं ना हम। चलो तो हम इसी पे भी वर्क करेंगे, यहाँ से तुम्हें सी बी की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक। तो हम क्या कह सकते हैं बच्चों, यहाँ से root three C B is equal to twenty plus C B upon root three, यही तो था। अब मैं क्या कर सकती हूँ, रूट थ्री इधर ले आओ तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। रूट थ्री थ्री कितना हो जाएगा, three C B, three C B is equal to twenty plus C B, ठीक। ये सी बी इधर लाओ तो two C B minus C, three C B minus C B कितना हो जाएगा, two C B is equal to twenty, ठीक। ये टू इधर आ जाओ तो ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा टेन मीटर्स। ये क्या आ गई तुम्हारे पास, विद ऑफ कैनाल आ गई। सी बी क्या थी, विद ऑफ कैनाल थी, तो हम कह सकते हैं width of canal is equal to ten metres, ठीक। देखो ये रिलेशनशिप था हमारे पास, तो यहाँ से मैं क्या कह सकती हूँ कि ए बी कितनी हो जाएगी, हाइट ऑफ TV tower कितनी हो जाएगी, हाइट ऑफ TV tower कितनी हो जाएगी बच्चों, root three C B. C B कितना है बच्चों, टेन, तो मैं इसको कह सकती हूँ टेन रूट थ्री मीटर्स। ये क्या आ गई तुम्हारी height of the TV tower, ठीक है। आगे समझ में, अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर।